नमस्कार, स्वागत आप सभी का Suman shri Education चैनल में। जैसा कि आप देख रहे हैं, महत्वपूर्ण शब्दावली। इससे पहले हमने मानचित्र का जो टॉपिक था वो पढ़ा था और उसी के कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली है और फिर उसके बाद में हम देखेंगे प्रश्नों को। सबसे पहला है कैडेस्ट्रल। क्या होता है ये? भू संपत्ति मानचित्र कहलाता है। हमने मानचित्रों के प्रकारों को पढ़ा था और उसके बारे में हमने जानकारी ली थी। दूसरा है दिक सूचक यंत्र या फिर कंपास। क्या काम करेगा ये? दिशा बताने वाला ये यंत्र है, इससे दिशा ज्ञात की जाती है। तीसरा है विषयक मानचित्र। क्या होता है? किसी वस्तु विशेष की जो जानकारी देने वाला जो मानचित्र है वो विषयक मानचित्र कहलाता है या फिर थीमेटिक कहलाता है। आगे बात करें रूढ़ चिन्ह, जिसे आप सब जानते हैं, परंपरागत मान्यता वाले जो चिन्ह हैं वो रूढ़ चिन्ह कहलाते हैं। ग्लोब, ग्लोब होता है पृथ्वी का प्रतिरूप। इसके बारे में भी हमने काफी जानकारी ली थी। पूरा का पूरा एक जो टॉपिक था ग्लोब पर वो हमने पढ़ा था, रीड भी किया था। अब हम बात करेंगे प्रश्नों की। यहाँ देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न है उनके बारे में। सबसे पहला जो प्रश्न है वो है दिशा सूचक यंत्र की सुई हमेशा दर्शाती है, किस ओर रहती है, किस दिशा के बारे में जानकारी देती है उसके बारे में। दूसरा जो प्रश्न है वो है वास्को डी गामा ने किस देश तक आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। तीसरा, भू संपत्ति मानचित्र साधारणतः किनके पास होते हैं, इनके बारे में आपको बताना है। चौथा प्रश्न है ग्लोब किसका प्रतिरूप है। इसका पूरा को पूरा एक टॉपिक हमने पढ़ा है और इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप उस video को आप जरूर देखें, अपलोडिंग है। और जो पांचवा प्रश्न है वो है यूरोप में सोलहवीं सदी में किस मशीन का आविष्कार हुआ था। तो ये इतने जितने भी प्रश्न हैं वो बनाए हैं वो इसी टॉपिक से हैं और आगे हम और प्रश्नों को देखते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है वास्को डी गामा भारत के किस राज्य में पहुंचे थे। सातवां, मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं, हमने बिल्कुल इनके बारे में जानकारी ली थी और विस्तृत रूप से बताया भी था, तो वो बताना है आपको कि मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं और वो क्या काम आते हैं। आठवें नंबर का प्रश्न है कैडास्ट्रल मानचित्र किसे कहते हैं। नवा, थेमेटिक मानचित्र जो है किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको बताना है, किस काम आता है, इसकी क्या विशेषता है। दसवां प्रश्न है कि किसके माध्यम से कच्चा चित्र खींचते हैं जिसमें कि कुछ मुख्य स्थानों को दर्शाते हैं। ग्यारहवां जो प्रश्न है वो है किसी छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र क्या कहलाता है। बारहवां प्रश्न है दिशा ज्ञात करने के लिए जो यंत्र काम में लिया जाता है उसे कहा जाता है।
तेरहवां जो प्रश्न है वो है नई दुनिया की खोज कब और किसने की, उसके बारे में बताना है। और चौदहवां प्रश्न है कि हिकेटियस ने अपना मानचित्र कब तैयार किया था, उसके बारे में बताना है। और 3000 वर्षों से पहले कहाँ के निवासियों ने सबसे पहले उपयोगी मानचित्र बनाए थे, इसके बारे में भी जो है हमने स्टार्टिंग में जब हमने अपना लेसन शुरू किया था तो उसमें बताया था। तो ये जितने भी प्रश्न हैं इनके आंसर जो है आपको बड़े आसानी से मिलेंगे। सोलहवां प्रश्न है मानचित्र की दो विशेषताएं बतानी है, बड़े आसानी से आप बता पाएंगे। और मुख्य रूप से कितनी दिशाएं होती है उनके बारे में आपको बताना है, मुख्य रूप से कितनी दिशाएं हैं और उनकी दिशाओं के में भी और कौन-कौन सी दिशाएं होती हैं। आप देखें, आराम से डायग्राम बनाएं और इसे देखें तो आपको बिल्कुल समझ में आ, आ जाएगा। आज की जो प्रश्न है इस टॉपिक से संबंधित जितने भी प्रश्न थे वो मैंने बनाए, कुछ किताब से संबंधित हैं, कुछ मैंने अपनी तरफ से बनाए। तो ज़रूर आप अपनी एक नोटबुक लें और उसमें इन प्रश्नों के आंसर्स को लिखें ताकि आपकी तैयारी अच्छी हो, बेस्ट हो। video देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।